जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं अवनीश सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आपकी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन जो है अच्छी चल रही होगी। आइए देखते हैं हम अपना अगला लेक्चर जो है लूसेंट का, ज्योग्राफी का, ठीक है ना। ये अगले पंद्रह प्रश्न देखते हैं कि किस तरह के प्रश्न है और किस तरह का इनका उत्तर है। चलिए, पहला प्रश्न जो है वो पूछ रहा है कि वह ग्रह, वह ग्रह जिसका अक्ष पर, जिसका अक्ष पर क्या है, झुकाव न्यूनतम है, जिसका अक्ष पर क्या है, झुकाव न्यूनतम है, ठीक है ना। वह ग्रह जिसका अक्ष पर झुकाव न्यूनतम है, तो वो कौन सा ग्रह है? शुक्र है। वो कौन सा सा ग्रह है? वो ग्रह है शुक्र। अगर आपसे पूछ दे कि मैक्सिमम, ये न्यूनतम पूछ रहा है, अधिकतम पूछ दे तो जो अधिकतम झुकाव है जिसका, उसका है अरुण, अरुण का, ठीक है ना। किसका? अरुण, ठीक है ना। इसको क्या कहते हैं हम लोग? यूरेनस, यूरेनस, ठीक है ना। अच्छा, इसका आपको क्रम याद है? इसका क्रम याद है आपको? इसका एक कोड है, वो याद कर लीजिए आप लोग, ठीक है ना। कोड याद कर लीजिए, my very efficient mother just served us nut, N U T, nut. तो ये क्या हो गया? My very efficient mother just served us nut, M V E M J S U N, ठीक है ना। ये एनसीईआरटी में ये कोड दिया हुआ है, जबरदस्ती का कोई कोड बनाया हुआ नहीं है ये, ठीक है ना। किसमें दिया हुआ है ये कोड? एनसीईआरटी में दिया हुआ है। My very efficient mother just served us nut. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ठीक है ना। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ठीक है ना। अरुण और वरुण, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो ये क्या है पूरा आपका, क्या हो गया आपका, ये क्रम हो गया ग्रहों का, ठीक है ना। दूरी के हिसाब से, मतलब सबसे पास बुध है और सबसे दूरी पे वरुण। अब प्लूटो को क्या कर दिया गया है, बौने ग्रह में डाल दिया गया है, तो प्लूटो, प्लूटो जो है वो पूर्णतः ग्रह में नहीं आता है, ठीक है ना। तो वरुण तक ही अब क्रम है, ठीक। तो उसमें क्या है, सबसे जो झुकाव, जो अपने अक्ष पर सबसे झुकाव, यानी अक्ष पर झुकाव मतलब ये अगर है तो ये ऐसे टिल्ट हो गया, अक्ष पर झुकाव है इसका, ठीक है ना। क्या हो गया है, टिल्ट हो गया, इसका अक्ष पर झुकाव है, ठीक है ना।
किसका? शुक्र का। और सबसे सर्वाधिक पूछे तो वो किसका है? सर्वाधिक अरुण का, यूरेनस का है, ठीक। कभी आपसे पूछ दे कि रोटेशन, रोटेशन ये जो मतलब कि यहाँ पे है ना, तो ये यहीं पे रोटेट कर रहा है, ये ये यहीं पे इधर से इधर ये रोटेट कर रहा है, रिवॉल्व इसको कहते हैं और रोटेट करना इसको, ठीक है ना। तो ये जो रोटेशन टाइम है वो मैक्सिमम किसका है? किसका है? तो शुक्र का है। किसका रोटेशन टाइम मैक्सिमम किसका है? वो शुक्र का है, ठीक है ना। और मिनिमम पूछे तो, मिनिमम पूछे तो बृहस्पति का। जो रोटेशन टाइम है वो मिनिमम किसका है? ठीक है ना, बृहस्पति का है। चलते हम लोग अपने अगले प्रश्न पर। चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी ये चेत्रा लिखा गया है, ये क्षेत्र है ये, ठीक है ना, इसको सही कर लीजिएगा। चुंबकीय क्षेत्र का होना विशेष गुण है, विशेष गुण है, ठीक है ना। किसका, कौन से ग्रह का है ये, कौन से ग्रह का विशेष गुण है ये? बुध का है। किसका है ये? बुध का विशेष गुण है, ठीक है ना। इसमें चुंबकीय क्षेत्र पाया, बुध क्या है? वो सबसे पास का ग्रह है, ठीक है ना। इसमें चुंबकीय क्षेत्र का पाया पाया जाता है इसमें, ठीक है ना। आप लोग बहुत ज्यादा मात्रात्मक गलतियों पे मत जाइएगा। नहीं यहाँ पे क्षेत्र लिखा गया है तो चेत्रा लिखा गया है तो उसको आप लोग जो है वो है ना कि सर ये सब क्या है, मतलब गलती है, ये नहीं चलेगा, ये वो, ठीक है ना। आप अपनी पढ़ाई से मतलब रखिए और जो गलतियां होंगी उसको तुरंत सुधार कर लीजिएगा थोड़ा बहुत, ठीक है ना। थोड़ा बहुत मात्रात्मक गलतियां उनको तुरंत वहीं पे सुधार कर लीजिएगा, प्रयास यही रहेगा। बाकी मैं भी इंसान हूँ, मैं भी मानव हूँ, तो गलतियां थोड़ी बहुत सबसे होती हैं। प्रयास किया जाएगा सौ प्रतिशत अपना कि वो ना हो, ठीक है ना। यहाँ पर क्षेत्र मैंने बता दिया है। नेक्स्ट, सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह, सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह कौन सा है जिसमें सर्वाधिक तापांतर है, यानी कि सबसे ज्यादा वो ठंडा भी होता है और वो सबसे ज्यादा क्या है, वो गर्म भी होता है। तो सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह कौन सा है आपका? आपका उत्तर होगा बुध। बुध 600 डिग्री सेल्सियस का तापांतर है इसमें, 600 डिग्री सेल्सियस का क्या है इसमें तापांतर है, ठीक। नेक्स्ट, शुक्र शाम को किस दिशा में दिखता है? शुक्र जो है वो शाम के वक्त में किस दिशा में दिखता है? तो आपका उत्तर क्या होगा? पश्चिम दिशा में। आपका उत्तर क्या होगा? वो पश्चिम दिशा में। नेक्स्ट है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, ठीक है ना, घड़ी ऐसे चलती है, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है ना, क्लॉकवाइज चलती है ऐसे घड़ी, तो क्लॉकवाइज पूरब से पश्चिम, क्लॉकवाइज कह रहा है वो पूरब से लेकर के पश्चिम में घूमने वाले ग्रह कौन से हैं, ठीक है ना। तो इसका एक कोड याद रख लीजिएगा, यूवी, वो होते हैं ना अल्ट्रावायरस, अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट रेज होती है ना, यूवी रेज जिसको बोलते हैं आप, जो स्किन को इफेक्ट करती हैं, यूवी रेज, ठीक है ना, अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, तो वो यूवी, यूरेन, यूरेनस और वीनस, ठीक है ना, ये जो दोनों हैं वो क्या है आपका पूरब से पश्चिम घूमते हैं, बाकी पश्चिम से पूरब, ठीक। तो नेक्स्ट, रेड प्लैनेट कहलाता है कौन सा प्लैनेट जो है वो रेड प्लैनेट कहलाता है, ठीक, रेड प्लैनेट कहलाता है मार्स। मार्स, मार्स यानी कि मंगल ग्रह, मार्स यानी कि मंगल ग्रह को हम लोग क्या कहते हैं, रेड प्लैनेट कहते हैं। और रेड प्लैनेट क्यों कहते हैं? आयरन ऑक्साइड की वजह से, उसमें आयरन ऑक्साइड पाया जाता है मंगल ग्रह पर, इसकी वजह से वो रेड प्लैनेट कहलाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड में हमारा जो अगला प्रश्न है वो है पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है, वो कौन से ग्रह है, वो कौन सा ग्रह है जहां पे पृथ्वी के समान क्या है वो ऋतु परिवर्तन होता है, ठीक। तो हमारा उत्तर क्या है, उत्तर क्या है, आप लोग एक बार, मैं एक सेकंड का समय देता हूं, कमेंट करिए, आप लोगों को पता है उत्तर। मैंने कहा है कि एक बार आप लूसेंट को जरूर रीड करके आइए, पेज टू पेज पढ़ा रहा हूं, पेज बाय पेज उसको रीड करके आप एक बार जरूर आइए, ठीक, तो आपको और अच्छा लगेगा पढ़ने में, ठीक, और चीज़ें आपको जल्दी याद भी होंगी। तो वो मंगल है, ठीक है ना। पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है किस पर? पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है मंगल ग्रह पर, ठीक। नेक्स्ट हमारा फोबोस और डिमोज, फोबोस और डिमोज, ठीक है ना, इसको आप ऐसे ही पढ़ सकते हैं डिमोज, या फिर ऐसे ही पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। फोबोस और डिमोस जो है वो क्या है, उपग्रह हैं। उपग्रह हैं, किसके उपग्रह हैं बताइए, किसके उपग्रह हैं? मंगल के, मंगल के उपग्रह हैं, ठीक है ना। किसके उपग्रह हैं, किसके उपग्रह हैं, किसके उपग्रह हैं? मंगल के उपग्रह हैं, ठीक। नेक्स्ट स्लाइड हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल ग्रह पर स्थित सबसे ऊंचे पर्वत का नाम क्या है? मंगल ग्रह पर स्थित सबसे ऊंचे पर्वत का नाम क्या है? तो मंगल ग्रह पर स्थित सबसे ऊंचे पर्वत का नाम है निक्स ओलंपिया। क्या है, क्या नाम है? निक्स ओलंपिया। कभी आपसे ऐसे उल्टा, मतलब इधर से भी प्रश्न ऐसे भी करके पूछा जा सकता है कि निक्स ओलंपिया, ठीक है ना, निक्स ओलंपिया मतलब निम्न में से किस ग्रह का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो आपका उत्तर क्या होगा? मंगल। आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मंगल। मंगल पूछूं मैं अगर आपसे भी किस क्रम पर आता है, तो वो किस क्रम पर आता है दूरी के हिसाब से?
बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है ना, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स चौथे नंबर पर, ठीक है ना, किस पर आता है? चौथे नंबर पर आता है, ठीक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इसरो ने मार्स, ये क्या है? मार्स ऑर्बिटरी मिशन, ठीक है ना, यहाँ पे आप जो है ये है मार्स ऑर्बिटरी मिशन, ठीक है ना, मार्स ऑर्बिटरी मिशन भेजा, क्या है इसरो ने किस आ, किस ज्ञान से भेजा था, किस ज्ञान से भेजा था? तो आपका उत्तर होगा P S L V C twenty five, P S L V C twenty five से भेजा था, ठीक है ना, P S L V C twenty five से भेजा था। नेक्स्ट है शनि, एक सेकेंड, शनि पर पाया जाने वाला गैस है, शनि पर, ये ऐसे लिखिए इसको, शनि पर, टाइपिंग एरर है यहाँ पे, शनि पर पाया जाने वाला गैस है, शनि पर, शनि पर पाया जाने वाला गैस सैटर्न, सैटर्न पर पाया जाने वाला गैस क्या है? गैस है, कौन सा गैस है? हाइड्रोजन और हीलियम, हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक ना। नेक्स्ट, जल से भी कम घनत्व वाला ग्रह, वह ग्रह जिसका घनत्व जो है वो जल से भी कम है, वो कौन सा ग्रह है? शनि। कौन सा ग्रह है वो? शनि ग्रह है, ठीक ना, शनि ग्रह है। कौन सा ग्रह है? शनि ग्रह। नेक्स्ट, पृथ्वी जैसा, पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल वाला ग्रह, पृथ्वी जैसा जिसके पास स्वयं का सघ, स्वयं का खुद का सघन वायुमंडल है, उत्तर क्या है? शनि, ठीक है ना, शनि ग्रह है वो। तो ये रहा question number thirteen. Question number fourteen, लेटा हुआ ग्रह। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? लेटा हुआ ग्रह हम लोग किसे कहते हैं? किस ग्रह को जो है हम लोग कहते हैं लेटा हुआ ग्रह? तो वो है यूरेनस। किस ग्रह को? यूरेनस, ठीक है ना। तो मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले, यूरेनस और वीनस जो ये दो ग्रह हैं वो किस दिशा में, आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताइए किस दिशा में मूव करते हैं ये यूरेनस और वीनस, ठीक है ना। ये दो ग्रह जो है वो अलग हैं, ऑड हैं। किसमें ऑड हैं? दिशा में, ठीक है ना। वो ये ईस्ट टू वेस्ट घूमते हैं क्लॉकवाइज, ठीक। नेक्स्ट, मीथेन। अच्छा, ये जो क्लॉकवाइज बोल रहा हूं उसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब आप लोग समझ रहे हैं, अगर ईस्ट टू वेस्ट ये चल रहा है, ईस्ट टू वेस्ट, तो क्लॉकवाइज बोलने का मतलब क्या है कि जिस दिशा में घड़ी की सुई चलती है, अगर एंटी क्लॉक हो जाता तो यानी ये घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में, घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में एंटी क्लॉक। क्लॉकवाइज का मतलब है कि ईस्ट टू वेस्ट, अरे ईस्ट टू वेस्ट ऐसे भी जा सकता है, ईस्ट टू वेस्ट ऐसे भी, लेकिन ये क्लॉकवाइज चलता है, ठीक।
नेक्स्ट, मीथेन गैस किस ग्रह पर पाया जाता है? मीथेन गैस जो है वो किस ग्रह पर पाया जाता है? आपसे प्रश्न पूछे तो आपका उत्तर होगा नेपच्यून, नेपच्यून पर, ठीक है ना, नेपच्यून पर पाया जाता है, वरुण पर, ठीक है ना, नेपच्यून पर पाया जाता है। किस पर पाया जाता है? नेपच्यून पर, ठीक है ना, किस पर पाया जाता है? नेपच्यून पर, वरुण, ठीक। आइए हम लोग इसको एक बार फिर से देख लेते हैं जल्दी जल्दी, ठीक। वह ग्रह जिसका अक्ष पर झुकाव न्यूनतम है वो कौन सा ग्रह है? शुक्र है। नेक्स्ट क्या हमने देखा? चुंबकीय क्षेत्र का होना विशेष गुण है बुध का। नेक्स्ट हमने क्या देखा? सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह है बुध, 600 डिग्री सेल्सियस, ठीक ना। नेक्स्ट हमने क्या देखा? शुक्र शाम को किस दिशा में दिखता है? ठीक है ना, पश्चिम दिशा में। क्लॉकवाइज पूरब से पश्चिम घूमने वाले ग्रह वीनस और यूरेनस। नेक्स्ट, रेड प्लैनेट कहलाता है, रेड प्लैनेट क्या कहलाता है? कौन सा प्लैनेट? मार्स, मंगल, ठीक है ना, किसकी वजह से? आयरन ऑक्साइड की वजह से। नेक्स्ट हमने क्या देखा? पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है किस ग्रह पर? मंगल ग्रह पर। नेक्स्ट हमने क्या देखा? फोबोस और डिमोस उपग्रह हैं किसके? मंगल के। किसके ग्रह हैं? मंगल के। किसके उपग्रह हैं? मंगल के। नेक्स्ट, मंगल पर स्थित सबसे ऊंचा पर्वत नेक्स्ट ओलंपिया। इसरो ने मार्स ऑर्बिटरी मिशन जो है वो किससे भेजा था? PSLV C twenty five से, ठीक है ना, PSLV C twenty five से भेजा था। शनि पर पाए जाने वाले गैस हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक है ना। जल से भी कम घनत्व वाला ग्रह शनि, ठीक। नेक्स्ट, पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल वाला ग्रह शनि, ठीक। नेक्स्ट, लेटा हुआ ग्रह यूरेनस, यूरेनस, ठीक है ना, अरुण। मीथेन गैस किस ग्रह पर पाया जाता है? नेपच्यून पर, नेपच्यून पर, वरुण पर, ठीक है ना, किस पर पाया जाता है? वरुण पर। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।